A straight vertical pole was broken during a cyclone in such a way that its top touched the ground at a distance of 6 root 3 from the bottom of the pole and made an angle of 30 degree with horizontal. What was the height of the pole? देखो अज्यूम कर लो कि ये पोल था ए बी, ये क्लियर है, और साइक्लोन के कारण ये सी पॉइंट से ब्रेक हो गया है और ये ग्राउंड पे यहाँ से मुड़कर कहाँ पे मिल गया, वो मिल गया डी पॉइंट। और ये गिवन है कि ये एंगल 30 डिग्री है, ऑफ कोर्स ये 90 डिग्री होगा, तो ये एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। नाउ ट्रिगोनोमेट्री में एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है, मोस्टली 75% ऑफ हाइट्स एंड डिस्टेंस के क्वेश्चंस आप सिंपल से कॉन्सेप्ट के पे सॉल्व कर सकते हो, और वो है रेशियो कॉन्सेप्ट। आइदर आपको इस तरह के ट्रायंगल मिलेंगे जहां पे एंगल 45, ये 45 और ये 90 हो। उस केस में साइड्स का रेशियो क्या होता है, अगर ये 1 यूनिट है, ये 1 यूनिट है, तो ये रूट टू यूनिट होता है। और इस तरह का ट्रायंगल है जहां पे एक एंगल 30 है, दूसरा 60 है और ये 90 है, तो इस केस में 30 के सामने का साइड अगर ये 1 है तो ये होता है रूट थ्री और ये होता है 2 यूनिट। नाउ अगर सेम चीज आप इस क्वेश्चन में इंप्लीमेंट करोगे तो ये आपको गिवन है कि बीडी का लेंथ है 6√3, ये अपने बेस से 6√3 डिस्टेंस पे क्या कर रहा है, टच कर रहा है ग्राउंड को। ये 90, 60 और 30 का रेशियो है, तो 30 के सामने का साइड होगा 1 यूनिट, 60 के सामने का साइड होगा रूट थ्री यूनिट और 90 के सामने का साइड होगा 2 यूनिट। क्लियर है? तो यहाँ पे आपको रूट थ्री यूनिट का वैल्यू किसके इक्वल था, वो गिवन था 6√3 के। तो यहाँ पे 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, सिंपली 6√3 डिवाइडेड बाई रूट थ्री, ये दोनों टर्म कैंसिल, तो ये आ जाएगा 6। ट्री की हाइट कितनी होगी, यहाँ से 1 यूनिट और ये टूटने के बाद का 2 यूनिट, तो टोटल ट्री की हाइट हो जाएगी 3 यूनिट। तो 3 यूनिट का वैल्यू कितना आएगा, 1 6 था, तो 3 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, सिंपली 3 इंटू 6, that imply 18 मीटर। ये क्लियर है? तो यही हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो thanks for watching the video. If you like the video do subscribe the channel and share the channel with your friends.